Hello friends, how are you all. आप सभी कैसे हो? उम्मीद करती हूँ कि आप सभी अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे और मस्त होंगे अपने स्टडी में, क्योंकि जो सीटेट एग्ज़ाम है उसका अब ज़्यादा दिन नहीं बचा है। आप लोग जितना फास्ट रिवीजन हो सके वो कर करिए, इसलिए मैं आप लोगों को टॉपिक वाइज जो है फास्ट रिवीजन करवा रही हूँ। इसके पहले मैंने आपको अनुवांशिकता से जो और अनुवांशिकता और वातावरण का प्रभाव, उसका जो प्रीवियस ईयर और प्लस मोस्ट एक्सपेक्टेड दोनों मिला के मैंने बनाया है, ताकि जो जो एक्सपेक्टेड क्वेश्चन है वो भी एंड जो आ चुके हैं उन दोनों को एक साथ आप देख सके। तो आज मैं आप लोगों को सामाजिकरण का कराऊंगी, तो आप वीडियो को अंत तक देखना, ठीक है, क्योंकि उससे आपको जो प्रीवियस ईयर में किस तरह का उस क्वेश्चन किया था वो अंत में रहेगा एंड एक्सपेक्टेड क्वेश्चन फर्स्ट में रहेगा, इसलिए आप अंत तक देखिएगा। और अगर आपको अच्छा लगता है तो प्लीज़ आप मेरे चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन दबा दें, ताकि जैसे मैं कोई भी वीडियो अपलोड करूँ आप तक नोटिफिकेशन पहुँच सके। तो ऑल the best. बहुत कम समय में ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन कराऊंगी आप लोगों को। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। और अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो इस वीडियो के नीचे लिंक में आपको टेलीग्राम चैनल का लिंक मिलेगा, वो आप क्लिक करके आप टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लो। आप चाहो तो मुझे जो है और टेलीग्राम पे वहाँ पे आप सारे पीडीएफ पा सकते हो, ठीक है। और इंस्टाग्राम पे आप मुझे फॉलो कर सकते हो, आप चाहो तो इंस्टाग्राम पे भी आप मुझे फॉलो कर सकते हैं। Thank you very much. चलिए स्टार्ट करते हैं।
तो फर्स्ट क्वेश्चन है, सामाजिकरण का अर्थ है। तो देखिए सामाजिकरण का क्या अर्थ है? सामाजिक मानदंड का कठोर रूप से पालन करना, समाज में समायोजित होना। तो आप जानते हैं, मैं आपको बोली मैं फास्ट रिवीजन कराऊंगी, तो मैं इसलिए आपको डायरेक्ट आंसर बताते जा रही हूँ। सामाजिकरण का जो अर्थ होता है वो समाज में समायोजित होना होता है। अगर आप समाज में समायोजित ही नहीं हुए तो फिर सामाजिकरण का कोई अर्थ ही नहीं निकलता। नेक्स्ट है, सामाजिकरण सहयोग करने वाले व्यक्तियों में हम की भावना का विकास करता है और उनमें एक साथ कार्य करने की इच्छा तथा क्षमता का विकास करता है। निम्न विचारकों में यह कथन किसका है? तो किसने दिया था? किम्बर, किम्बल यंग या रॉस? तो इसका जो हो जाएगा वो हो जाएगा रॉस महोदय ने ये दिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सामाजिकरण के संदर्भ में निम्नलिखित में कौन से कथन असत्य है? तो देखिए इसमें कौन सा असत्य बोल रहा है, यानी बाकी सभी सत्य होंगे। तो देखिए फर्स्ट है, संस्कृति का हस्तांतरण भी सामाजिकरण की प्रक्रिया द्वारा ही होता है। तो ये जो क्वेश्चन है संस्कृति का हस्तांतरण, तो ये बिल्कुल सही लग रहा है ना, क्योंकि संस्कृति का हस्तांतरण हमारे सामाजिकरण की प्रक्रिया द्वारा ही होता है। दूसरा है, सामाजिकरण के कुछ महत्वपूर्ण अभिकर्ता माता पिता, समवयस्क समूह, विद्यालय, धार्मिक संस्थाएं और जन संसाधन माध्यम जैसे दूरदर्शन आदि हैं, तो ये भी बिल्कुल सही है। तीसरा है, पालने के तरीकों का प्रभाव बच्चों के सामाजिकरण पर नहीं पड़ता। तो देखिए जैसे ऑप्शन पढ़ने के साथ ही पता चल गया, बिल्कुल ये गलत है। पालने के तरीकों का प्रभाव बच्चों के सामाजिकरण पर नहीं पड़ता, ये बिल्कुल गलत है, बिल्कुल पड़ता है। आप जैसे उन्हें पालिएगा, जिस परिस्थिति में, वो बिल्कुल वो उस तरह के ही होंगे जैसा उनको आप दीजिएगा। बोलते हैं संस्कार, बच्चे बिल्कुल वैसे होते हैं। तो मिट्टी के लायक बच्चे जो होते हैं वो मिट्टी के जैसे होते हैं, कच्ची मिट्टी के जैसे, जैसा आकार दीजिएगा वैसा होगा, है ना। सामाजिकरण का कार्य समाज में रहकर ही संभव है, समाज से अलग रहकर नहीं, तो ये सही है। यानी जो गलत ऑप्शन था वो हमारा ये तीन नंबर था, है ना। नेक्स्ट देखते हैं, किसी बालक के सामाजिकरण में धर्म का महत्व है। तो देखिए धर्म का क्या महत्व है, आ, तो आदर्शों में, अनुकरण में, संस्कार में। तो किसी बालक के सामाजिकरण में धर्म का बोल रहा है कि ये सभी, तो धर्म का I think ये इस ख्याल से क्या होना चाहिए, देखिए सभी होना चाहिए, तो बिल्कुल ये सभी हो जाएगा। आदर्शों में, अनुकरण में, संस्कार में, सभी में हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सामाजिकरण की प्रक्रिया में उन डैश को प्राप्त किया जाता है जिन्हें समाज में महत्व दिया जाता है। तो मानकों, मूल्यों, विश्वासों या ये सभी। तो देखिए सामाजिकरण की प्रक्रिया में सभी को प्राप्त किया जाता है ना, ये सभी हो जाएगा, क्योंकि मानक, मूल्य और विश्वास ये सभी का महत्व दिया जाता है। सामाजिकरण की प्रक्रिया में अनुकरण को उपयोगी और विकासात्मक बनाने के लिए आवश्यक तत्व क्या है? तो देखिए जो सबसे आवश्यक, देखिए यहाँ देखिए परिवार, पड़ोस है, गांव, शहर, देश, राजनीति, परिवहन, संचार। तो देखिए ऑप्शन से पता चल गया परिवार, सबसे पहले परिवार आता है। आप अपनी कक्षा के बालकों में सामाजिकरण की प्रक्रिया को तेज करना चाहते हैं, है ना, इसके लिए आप निम्नलिखित में कौन से कदम उठाएंगे? पहला है बालकों को स्कूल की परंपराओं से परिचित कराएंगे। दूसरा है बालकों में सामाजिक आदर्श स्थापित कराएंगे। सी है बालकों को समाज में प्रचलित मान्यताओं के विषय में जानकारी देंगे। तो देखिए ये सारे ऑप्शन ही क्या हैं, सही हैं, इसीलिए ये सभी हो जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, निम्न में कौन सा कारक बच्चों के सामाजिकरण में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है? पालन पोषण, सहानुभूति, पड़ोस, ये सभी। तो देखिए ऑप्शन से पता चल रहा है कि सभी का पालन पोषण, सहानुभूति सभी का पड़ता है। फ्रेंड्स अगर आपको अच्छा लग रहा है तो प्लीज़ लाइक कर दीजिए। आप लोग जो लाइक नहीं करते हैं, भूल जाते हैं या क्या पता नहीं, अगर आपको अच्छा लग रहा है तो आप लाइक कर दो, नहीं लग रहा है डिसलाइक कर दो, कोई बात नहीं। बालक के समाजीकरण की प्रक्रिया कब प्रारंभ होती है? तो देखिए आप जानते ही हैं बच्चा जैसे ही जन्म लेता है उसका समाजीकरण प्रारंभ हो जाता है, तो ये जन्म से हो जाएगा।
सामाजिकरण की किस अवस्था में बच्चे में जिज्ञासा की प्रवृत्ति उच्च पाई जाती है? शैशवावस्था, किशोरावस्था, प्रारंभिक बाल्यावस्था, उत्तर बाल्यावस्था। तो देखिए, तो इसका ऑप्शन क्या हो जाएगा? प्रारंभिक बाल्यावस्था में जिज्ञासा की प्रवृत्ति क्या होता है? उच्च होता है कि क्या है, कैसे है, क्यों है। नेक्स्ट है, सामाजिकरण की किस अवस्था में बालकों में समकक्ष मित्रों एवं समूहों के साथ समायोजन करने की प्रवृत्ति का विकास होता है? प्रारंभिक बाल्यावस्था, किशोरावस्था, उत्तर बाल्यावस्था या शैशवावस्था। तो देखिए इसका हो जाएगा किशोरावस्था, है ना। मित्रों और समूह के साथ कौन सी अवस्था में हो जाएगा? किशोरावस्था में। सबसे गहन और जटिल समाजीकरण होता है, तो गहन और जटिल समाजीकरण एक बालक का किशोरावस्था के दौरान ही होता है। शिक्षकों को यह सलाह दी जाती है कि वे अपने शिक्षार्थियों को सामूहिक गतिविधियों में शामिल करें, क्योंकि सीखने को सुगम बनाने के अतिरिक्त ये डैश में भी सहायता करती है। तो देखिए आप पहले विदाउट ऑप्शन के ही सोचो क्या होगा, तो किस लिए हम शामिल करेंगे, तो क्या होगा, शिक्षण के अलावा ये क्या देंगे, तो सामाजिकरण है ना में सहायता सहायक भूमिका निभाती है। सामाजिकरण में बच्चों को, बच्चों के डैश को निर्देशित करना और अनैच्छिक एवं डैश प्रवृत्ति को अनुशासित करना आता है। सामाजिकरण में बच्चों को देखिए आप विदाउट ऑप्शन के पहले सोचा करिए तो आप यूँ कर लीजिएगा, ठीक है। तो बच्चों को के डैश को निर्देशित, आप किस चीज़ को निर्देशित करेंगे, तो व्यवहार को, तो इसका देखिए व्यवहार हो जाएगा, यानी बच्चे के व्यवहार को निर्देशित करना और अनैच्छिक एवं गलत व्यवहारिक प्रवृत्तियों को अनुशासित करना आता है। अगर बच्चे में गलत व्यवहारिकता है तो आप उसको क्या करिएगा, अनुशासित करिएगा, है ना। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है फिफ्टीन नंबर, बच्चों के सामाजिकरण में शिक्षक की भूमिका होती है। तो देखिए जब सामाजिकरण बच्चों का होगा तो शिक्षक की भूमिका क्या होगी, उनका बौद्धिक विकास करना। सबसे पहले तो हम उनका बौद्धिक विकास करेंगे। नेक्स्ट है, अपनी कक्षा के बच्चों के सामाजिकरण प्रक्रिया को तेज करने के लिए शिक्षक अपना व्यवहार डैश रखना चाहेगा। अगर आप बच्चों की सामाजिकरण प्रक्रिया को तेज करना चाहते हो तो आप अपने व्यवहार में क्या करेंगे, आप एक शिक्षक हो भाभी, तो पहले आप सोचो क्या होगा, सहानुभूतिपूर्ण किंतु कठोर, स्नेह और सहानुभूतिपूर्ण, सामान्य या कठोर। तो ऑब्वियसली आप अपने व्यवहार को स्नेह और सहानुभूतिपूर्ण रखेंगे तभी बच्चे का सामाजिक हो जाएगा। निम्न में से क्या बच्चों के सामाजिकरण की प्रमुख भूमिका निभाता है? खेल कूद, अच्छे कपड़े, बच्चे की सुंदरता, बच्चे की अच्छी पाठ्य पुस्तक।
तो देखिए ये तो बिल्कुल ही आसान है, खेल कूद से ही बच्चे का समाजीकरण होगा। जब बच्चे एक साथ घुल मिल के खे, जब खेल खा, खेल ऐसा चीज़ है जिसमें खेलते वक्त बच्चे के मन में बिल्कुल भी भेदभाव नहीं आता। निम्नलिखित में से किस विचारक ने मैं और मुझे का सिद्धांत दिया है? देखिए मैं और मुझे का सिद्धांत किसने दिया है? दुर्खिम, मीड, लैमार्क, कुले। तो देखिए मैं और मुझे का सिद्धांत मीड महोदय ने दिया है। किसने दिया है मैं और मुझे? मीड महोदय। मेरे साथ बोलिए, मीड महोदय ने दिया है। प्रत्येक समाज में अपनी विचारधारा, भाव, विश्वास, आदर्श, संस्कार सभी क्या होता है, जीवित अवस्था में होते हैं। सामूहिक प्रतिनिधित्व का सिद्धांत के तहत यह किसका मत है? तो ये देखिए कोटेशन है, ये दिया हुआ है, किसना है? किम्बरले, किम्बल यंग का, दुर्खिम का, डार्विन का, रॉस का। तो ये जो विचार है ये दुर्खिम महोदय का है। किन्होंने दिया है? दुर्खिम महोदय ने दिया है। प्रत्येक समाज में अपनी विचारधारा, भाव होता है, विश्वास, आदर्श, संस्कार ये जीवित अवस्था में होते हैं। तो ये बिल्कुल सही बात है, अवश्य होते हैं। तो ये किन्होंने कहा है? तो ये पूछ देगा आपको, दुर्खिम महोदय हो जाएगा। कृतिका अक्सर घर में ज़्यादा बात नहीं करती, लेकिन विद्यालय में वो काफ़ी बात करती है। ये क्वेश्चंस जो है बहुत ही इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये बहुत बार पूछा गया है। इसके जगह क्या करेगा, आपको नाम चेंज कर देगा, कृतिका के जगह कोई और नाम ले लिया जाएगा। तो देखिए विद्यालय हर बच्चों को खूब क्या होता है, बच्चों को खूब बात करने का अवसर देता है, इसलिए वो बात करती है। शिक्षकों की यह मांग होती है कि बच्चे विद्यालय में खूब बात करें। कृतिका को अपने अप, कृतिका को अपना घर बिल्कुल पसंद नहीं है या उसके विचारों को विद्यालय में मान्यता मिलती है। तो इसका देखिए होगा, उसके विचारों को अपने विद्यालय में क्या हो रही है, मान्यता मिल रही है, तभी कृतिका बोल रही है। हो सकता है कि वो घर में बोलती होगी, लेकिन उसे बड़े क्या करते हैं, डांट देते हैं, अरे तुम कितना बोलती हो, अरे चुप रहो। तो आप इस तरह की बातें बोलने की वजह से बच्चे क्या होते हैं, अपने भाव को नहीं बोलते हैं। तो ये बिल्कुल गलत है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सबसे अधिक गहन और जटिल समाजीकरण हो, कब होगा? तो किशोरावस्था के दौरान होता है। कब होता है? अब मैं आपको विगत वर्ष में जो पूछे गए सवाल थे वो करवा रही हूँ। तो देखिए शिक्षा के संदर्भ में समाजीकरण से तात्पर्य है, तो यहाँ पे भी समाजीकरण का तात्पर्य पूछा है। तो शिक्षा के संदर्भ में तो क्या होगा? देखिए शिक्षा के संदर्भ में समाजीकरण क्या होता है, वातावरण में अनुकूल और समायोजन, है ना। समाजीकरण शिक्षा के संदर्भ में क्या होगा, अनुकूल और समायोजन, ये समाजीकरण का अर्थ हुआ। समाजीकरण देखिए पूछा है क्या है, तो असामाजिकरण बोल रहा है सामाजिक मानदंडों में परिवर्तन, शिक्षक एवं पढ़ाए गए के बीच संबंध, तो क्या है, समाज के मानदंडों के साथ अनुकूलन। तो बिल्कुल सही, जो समाजीकरण है वो समाज के मानदंडों के साथ अनुकूलन है।
नेक्स्ट है, निम्न में कौन सी समाजीकरण की निष्क्रिय एजेंसी है? यानी निष्क्रिय एजेंसी मतलब जो बिल्कुल भी कार्यरत नहीं है। स्वास्थ्य क्लब, परिवार, इको क्लब या सार्वजनिक पुस्तकालय। तो ऑब्वियसली सार्वजनिक पुस्तकालय क्या है, ये निष्क्रिय एजेंसी है, लेकिन स्वास्थ्य क्लब, परिवार, इको क्लब ये क्या है, सक्रिय एजेंसी में आते हैं। निम्नलिखित में कौन सा आ, कौन सा बच्चों के समाजीकरण के प्रगतिशील मॉडल के संदर्भ में सही नहीं है? तो पहला है देखिए, समूह कार्य में सक्रिय सहभागिता एवं सामाजिक कौशलों को सीखना। दूसरा है बच्चों बच्चे विद्यालय में बताई गई बातों को स्वीकार करते हैं और चाहे उनकी सामाजिक पृष्ठभूमि कुछ भी हो। तीसरा है कक्षा में प्रजातंत्र के लिए स्थान होना चाहिए। चौथा है समाजीकरण सामाजिक नियमों का अधिग्रहण है। तो क्या हो जाएगा देखिए, कक्षा में प्रजातंत्र के लिए स्थान होना चाहिए। नेक्स्ट है निम्नलिखित में कौन सा समाजीकरण का एक प्रमुख कारक है? समाजीकरण का प्रमुख कारक कंप्यूटर, अनुवांशिकता, राजनीतिक दल या परिवार। तो परिवार मैंने कहा आपको कि सबसे पहले परिवार आएगा। जनसंचार माध्यम समाजीकरण का एक महत्वपूर्ण माध्यम बनता जा रहा है। नीचे दिए कथन में कौन सबसे उपयुक्त कथन है? देखिए तो जनसंचार माध्यमों की पहुंच बढ़ रही है और जनसंचार माध्यम अभिवृत्तियों, मूल्यों और विश्वासों को प्रभावित करते हैं। बिल्कुल जनसंचार जो है ये प्रभावित करते हैं, क्योंकि देखिए लाइक आप एग्जाम्पल से आप जानते ही हैं, समझ सकते हैं कि जैसा ट्रेंड चल रहा होता है वैसे ही लोग अपनाते हैं। तो ये थे सारे इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस। तो उम्मीद करती हूँ कि ये आपके लिए काफ़ी यूज़फुल होगा। अगर फ्रेंड्स आपके लिए थोड़ा भी यूज़फुल है और कम समय में मैंने देखिए 27 क्वेश्चंस आप लोग को करवा दिए, तो प्लीज़ आप इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दें। आगे जाके आपको जो है मैं आ, सारे नोटिफिकेशन या जो भी इंफॉर्मेशन होता है वो भी मैं आप लोग को बताती हूँ। तो thank you friends, thank you very much for watching my video. Thank you.